इस्राइल हमास युद में गाजा के साथ खड़े इरान समर्थित हिजबुला के हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं इधर इस्राइली सेना लेबनान के भीतर हिजबुला के ठिकानों पर हमले करती है तो उधर हिजबुला आईडियफ पर ताबर तोड रॉकेट और मिसाइले बरसा देता है दर असल हिजबुला का कहना है कि जब तक इस्राइल गाजा में हमले बंद नहीं करता तब तक वो अपने अटैक जारी रखेगा और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने एक बार फिर से इस्राइली फोर्सेस पर एक ही बार में लगातार तीन अटैक किये हैं यह हमले सिर्फ पांच-पांच मिनट के गैप के दोरान हुए इन में से सबसे पहला हमला हुनिन और कफार चौबा हिल्स में हुआ है यहाँ पर हिजबुला ने एक ही बार में दो हमले किये हैं हिजबुल्ला ने पहले ओपरेशन में हुनिन कासल पर हमला किया है जो इसराइली सेना का एक एहम ठिकाना था हिजबुल्ला का दावा है कि उसने इस हमले में इसराइली सेना को सीधा नुकसान पहुंचाया है वहीं दूसरे हमले में हिजबुल्ला के लडाकों ने रोशेतल अलाम मिलिटरी साइट पर हमला किया है ये जगा पहले हमले वाली जगा से सिर्फ 20 किलोमीटर दूर है और इस हमले के सिर्फ 5 मिनट बाद ही हिजबुल्ला ने शेबा फार्म्स में जिबदीन मिलिटरी साइट पर हमला कर दिया और इस हमले के बाद 20 मार्ज 2024 की शाम को हिजबुला ने अलमर्ज मिलिटरी साइट पर गोला बारूद दागना शुरू कर दिया ये इलाका हुनिन कासल से उत्तर में स्थित है बड़ी बात ये है कि 8 अक्टूबर 2023 के हमले के बाद से ही हिजबुला इस जगा पर गोला बारूद दाग रहा है आपको बता दे कि हिजबुला के हमलों के जवाब में IDF ने दक्षणी लेबनान की अलग-अलग जगों पर हमले किये है और इन हमलों के जवाब में हिजबुला के लड़ाकों ने इसी दिन 25 मिनट बाद दो अलग-अलग हमले किये पहला हमला रात करीब 10 बज कर 5 मिनट पर हुआ ये हमला मेतुला सेटलमेंट पर किया गया जहां पर इसराइली सेनिकों ने पोजिशन ले रखी थी और इसके 25 मिनट बाद ही 10 बज कर 30 मिनट पर हिजबुला के लड़ाकों ने अवीविम सेटलमेंट में एक इमारत पर रॉकेट और गोला बारूद दाग दिया हिजबुला का कहना है कि इस बिल्डिंग में इसराइली सेना के जवान मौजूद थे और इस हमले के बाद एक मिलिटरी मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया था कि इसराइली सेनिकों का एक जथ था जो अल बगदादी सेनने अड़े की तरफ बढ़ रहा था तब ही हिजबुला के लड़ाकों ने उन पर हमला कर दिया और इसको लेकार अलमयादी न्यू जजिंसी का कहना है कि इसराइली मिलिटरी कमांड इन सेनने अड़ो को दोबारा मजबूत करने में लगी हुई है वो यहाँ पर जरूरी हत्यार और जासुसी उपकरन लगा रही है लेकिन 19 मार्च 2024 को हिजबुला के लड़ाकों ने IDF की लोजिस्टिक टीम पर हमला किया था जिससे उसकी ये कोशिश नाकाम हो गई